Welcome to my channel. आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे 11.2 जो कि 3D चैप्टर है त्रिविमीय ज्यामिति का जो चैप्टर है। देखिए यहाँ पे त्रिविमीय ज्यामिति का चैप्टर है, तो आज हम 11.2 पढ़ेंगे। तो स्टूडेंट ये Part-2 है, मैंने 1 से लेकर 5 तक के क्वेश्चन को मैंने पार्ट फर्स्ट में सॉल्व कर दिया है। ठीक है स्टूडेंट, 1 से लेकर 5 तक के क्वेश्चन को मैंने पार्ट फर्स्ट में सॉल्व कर दिया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो उसका मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, आप वहां पर जाकर देख लेंगे। ठीक है, तो स्टूडेंट आज की जो वीडियो है उसमें हम 6 नंबर से शुरू करने वाले हैं। तो देखिए स्टूडेंट, जो 6 नंबर है वो क्या कह रहा है कि उस रेखा का कार्तीय समीकरण ज्ञात कीजिए जो बिंदु माइनस दो कामा चार कामा माइनस पाँच से जाती है और x प्लस तीन बटा के तीन बराबर y माइनस चार बटे के पाँच ए बराबर z प्लस आठ बटे के छः के समानांतर है। ठीक है स्टूडेंट, तो इसको हम आइए सॉल्व करते हैं। तो देखिए यहाँ पे हम लिख लेंगे कि exercise 11.2, यहाँ पे हम लिख लेंगे कि exercise 11.2 का कौन सा क्वेश्चन है, छठवां नंबर। तो देखिए स्टूडेंट छठवां नंबर दे, दे रखा है कि, कि जो यहाँ पे बिंदु दे रखा है। ठीक है स्टूडेंट, ये बिंदु दे रखा है और, और ये इसका क्या दे रखा है, समीकरण दे रखा है। तो हम जानते हैं स्टूडेंट कि एक्स वन वाई वन और जेड वन से होकर गुजरती है वह रेखा। मान लीजिए यहाँ पे लिख देंगे वह रेखा, रेखा जो X one comma Y one comma Z one से होकर गुजरती है, होकर जाती है और जिसका अनुपात, और जिसका अनुपात ए बी सी हो, सॉरी जिसका दिक अनुपात, अनुपात ए बी सी हो, तब के लिए स्टूडेंट हम सूत्र जानते हैं। ठीक है, देखिए ए बी सी हो तो ऐसे सवाल को, ये आपको केवल एक इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ कि ये सवाल कैसे लगेगा। ठीक है, तो ए बी सी हो तब इसका अगर हम दिक्पात अनुपात ज्ञात करते हैं और इसका जो कार्तीय समीकरण ज्ञात करते हैं तो वो कैसे ज्ञात करते हैं। तो देखिए हम जानते हैं कि वेक्टर ए बराबर होता है X one I cap plus Y one J cap plus Z one K cap, ये हो गया। अब देखिए स्टूडेंट बी को कैसे ज्ञात करेंगे। ठीक है, वेक्टर बी को हम कैसे ज्ञात करते हैं, तो बी के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, X two minus X one और यहाँ पे हो जाएगा Y two minus Y one और यहाँ पे हो जाएगा Z two minus Z one.
अगर यहाँ पे बी दिया है तो सिंपली लिख देंगे, अगर नहीं दिया है तो यहाँ से ए की वैल्यू निकलती है और यहाँ से बी की वैल्यू निकलती है और यहाँ से सी की वैल्यू निकलती है। लेकिन इस क्वेश्चन में ए बी सी की वैल्यू दे रखा है तो इसकी ज़रूरत हमें नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो नहीं पड़ेगी तो फिर इसका बी कैसे निकलेगा, ये हो जाएगा A I cap plus B J cap plus C K cap. अब इस क्वेश्चन में दे रखा है तो ए, ए इस, इसको करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब इसका जो कार्तीय समीकरण है अब इसको देखिए ज्ञात करेंगे तो ये हो जाएगा वेक्टर आर बराबर vector A plus lambda vector B, इससे इसका क्या हो जाएगा, कार्तीय समीकरण ज्ञात हो जाएगा, सदिश समीकरण, ठीक है स्टूडेंट। तो इतना काम हमें करना पड़ेगा। तो अब क्वेश्चन देखते हैं। तो क्वेश्चन है, क्वेश्चन का जो बिंदु है वो दे रखा है यहाँ पे माइनस दो चार कामा माइनस पाँच, ठीक है। इससे होकर जा रही है तो ये हो गया एक्स वन, ये हो गया वाई वन और ये हो गया जेड वन। बिंदु लिख लेते हैं हम यहाँ पे, बिंदु दिए रखा है minus two comma four comma minus five से होकर जा रही है, से होकर, और यहाँ पे एक समीकरण दे रखा है। समीकरण क्या दे रखा है, यहाँ पे x plus तीन बटा के तीन बराबर y minus चार बटे के पाँच जेड प्लस एट बटे के सिक्स के समानांतर। तो हम लिख देंगे यहाँ पे कि x plus तीन बटे के तीन बराबर y minus four बटे के फाइव बराबर छः प्लस आठ बटे के छः के समांतर है, के समांतर है। तब इसका दिक तब इसका जो बिंदु होगा दिक अनुपात बिंदु वो क्या हो जाएगा, दिक अनुपात ए बी सी होता है। तो देखिए ए ए का वैल्यू होता है, ए ए का वैल्यू जो है ए है, तीन है तो इसको तीन लिख देंगे। यहाँ पे बी का वैल्यू क्या है फाइव और सी का वैल्यू छः है। देखिए सेम इसी तरह हमने यहाँ पे लिखा है जिसका दिक अनुपात ए बी सी हो, तो यहाँ से ए बी सी की वैल्यू आपको मिल गई। यहाँ पे ए है और ये बी है सी है। तो देखिए अगर इसको समीकरण लिखते हैं तो कैसे लिखते हैं, यहाँ से x minus x one upon A बराबर y minus y one upon B बराबर z minus z one upon C. देखिए ए की वैल्यू तीन आपको यहाँ से मिल गई इस समीकरण से तीन, बी की वैल्यू भी मिल गई आपको फाइव और सी की वैल्यू मिल गई सिक्स। तो देखिए ये समीकरण है, ठीक है स्टूडेंट। अब देखिए हमको क्या मिल गया, यहाँ से हमको मिल गया स्टूडेंट ये वेक्टर ए मिल गया ना, वेक्टर ए आपको क्या मिल गया एक्स वन वाई वन और जेड वन मिल गया आपको यहाँ से। ये हो गया आपका एक्स वन और ये हो गया वाई वन और ये हो गया जेड वन। तो वेक्टर ए बराबर हमने यहाँ पे लिखा है कि X one I Y one J और प्लस यहाँ पे देखिए हमने लिख रखा है कि X one I plus Y one J cap plus Z one K cap. तो यहाँ पे भी ये बिंदु है तो इसको पुट कर देंगे वेक्टर ए बराबर एक्स वन, एक्स वन की वैल्यू माइनस टू आई, अब फिर उसके बाद ये वाई वन की वैल्यू फोर है तो प्लस फोर जे कैप, और उसके बाद जेड वन की जो वैल्यू है वो माइनस, तो यहाँ पे लिख देंगे माइनस फाइव के कैप, ठीक है स्टूडेंट। ये वेक्टर ए की वैल्यू होगी और वेक्टर बी की वैल्यू यहाँ पे दे रखा है। वेक्टर बी का मतलब कि A I cap B J cap plus C K cap, जैसे हमने यहाँ पे लिख दिया A I cap plus B J cap plus C K cap, ठीक है स्टूडेंट। तो ए की वैल्यू दे रखा है, बी की वैल्यू दे रखा है, सी की, ए की वैल्यू कितना दे रखा है यहाँ पे, ए की वैल्यू तीन दे रखा है और बी की वैल्यू जो है स्टूडेंट पाँच दे रखा है और सी की वैल्यू छः, तो यहाँ पे सिंपली पुट कर देंगे। तो यहाँ से हो जाएगा स्टूडेंट थ्री आई और यहाँ पे फाइव जे कैप प्लस छः के कैप, ये हो गया। अब देखिए हमको वेक्टर ए मिल गया, वेक्टर बी मिल गया। अब इसका सदिश समीकरण वेक्टर आर बराबर होता है student vector A plus lambda vector B. अब ए की वैल्यू उठाकर पुट कर देंगे और बी की उठाकर पुट कर देंगे तो हमको स्टूडेंट मिल जाएगा यहाँ से क्या, यहाँ से मिल जाएगा हमको आई वेक्टर ए की वैल्यू हो जाएगी two I plus four J cap minus five K cap plus lambda की वैल्यू पुट कर देंगे, लेमडा और वेक्टर बी की वैल्यू हमने पुट करना है, तो यहाँ है three I plus five J cap plus six K cap, ये हो गया स्टूडेंट। अब सिंपली इसका मल्टीप्लाई इसमें कर देंगे हम, तो देखिए क्या हो जाएगा, vector R equal minus two I plus four J cap minus five K cap plus, अब लेमडा की वैल्यू इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे, थ्री आई लेमडा फिर इसका इसमें प्लस फाइव जे लेमडा, अब इसका इसमें प्लस छः के कैप लेमडा, ये हो गया। अब देखिए स्टूडेंट क्या करते हैं कि आई को आई के साथ और जे को जे के साथ और के वाले को के के साथ लिखते हैं। तो यहाँ से हो जाएगा vector R equal minus two I, ठीक है। अब यहाँ पे आई वाला वैल्यू यहाँ पे है तो इसको सेम वाला सेम के साथ जाएगा, प्लस थ्री आई लेमडा। अब इसके बाद जे वाले को, तो यहाँ पे फोर जे प्लस, देखिए इनको ब्रैकेट में रख देंगे, प्लस फोर जे कैप, और यहाँ पे जे वाला और कौन सा है यहाँ पे देखिए ये है five J lambda plus five J cap lambda, ये हो गया। और उसके बाद प्लस अब के वाले देखते थे, यहाँ पे माइनस फाइव के, तो यहाँ पे लिख देंगे माइनस फाइव के कैप। अब यहाँ पे के वाला यहाँ पे है प्लस सिक्स के लेमडा, ये हो गया स्टूडेंट। अब देखिए हम क्या करते हैं कि यहाँ से इसको सदिश समीकरण बनाना है तो हम क्या करेंगे, सदिश समीकरण बनाने के लिए आई इसमें से कॉमन ले लेंगे, इसमें से जे दोनों में कॉमन ले लेंगे, इसमें से के, यहाँ से बचेगा minus two plus three lambda, इसमें से आई क्या कर लेंगे, कॉमन कर लेंगे, प्लस यहाँ बचेगा जे कॉमन करेंगे तो चार और यहाँ पे पाँच लेमडा, यहाँ पे जे कैप और यहाँ पे हो जाएगा प्लस, इसमें से के कॉमन कर लेंगे तो हो जाएगा माइनस फाइव प्लस छः लेमडा और यहाँ से हमने क्या कॉमन किया इसमें से के, यानी जो दोनों में रहता है उसको कॉमन लेते हैं, कॉमन का मतलब इसमें भाग देते हैं, तो भाग देंगे तो के कट जाएगा, इसमें से भी के कट जाएगा तो बचेगा क्या, यही नहीं बचेगा। तो अब देखिए हमें एक्स वन, अब अब हमें कार्तीय समीकरण ज्ञात करना है, तो कार्तीय समीकरण के लिए क्या करते हैं कि एक बिंदु दिया है, क्या दिया है, एक्स वन और वाई वन और जेड वन से होकर जाने वाली, से होकर जाने वाली जिस और जिसका अनुपात क्या हो, जिसका दिक अनुपात, दिक अनुपात ए बी सी हो तब के लिए कार्तीय समीकरण हम ज्ञात करेंगे। ठीक है स्टूडेंट, कार्तीय समीकरण, तो कार्तीय समीकरण का सूत्र हम जानते हैं क्या होता है, ये होता है x minus x one upon A बराबर y minus y one upon B बराबर z minus z one upon C. अब देखिए स्टूडेंट इसके आगे कर देते हैं, होगा क्या, एक्स वन की वैल्यू हमने देख रखा है स्टूडेंट की क्या दिया है माइनस टू, यहाँ पे देखिए एक्स वन की वैल्यू क्या दे रखा है, बिंदु जी दिया था, तो एक्स वन की वैल्यू माइनस टू और वाई वन की वैल्यू फोर और जेड वन की वैल्यू माइनस फाइव, तो इसको क्या कर देंगे सिंपल यहाँ से पुट कर देंगे, तो यहाँ से पुट कर दे देंगे स्टूडेंट, तो एक्स माइनस एक्स वन की वैल्यू माइनस टू दिया है, तो यहाँ पे पुट कर दीजिए माइनस टू बटा के ए है। ठीक है स्टूडेंट, यहाँ पे ए है तो ए की भी वैल्यू हम जानते हैं क्या है, यहाँ पे देखिए ए की वैल्यू का हमने यहाँ पे कंपेयर किया था, ए की वैल्यू क्या है यहाँ पे तीन है, यहाँ देखिए इस समीकरण में ए है तो यहाँ से ए की वैल्यू यहाँ देखिए तीन है और इसी में बी की वैल्यू पाँच है और सी की वैल्यू छः है, तो इसको क्या कर देंगे उठाकर यहाँ पे पुट कर देंगे। तो यहाँ ए की वैल्यू क्या देखे थे स्टूडेंट तीन है, यहाँ तीन पुट कर दिया हमने, ए की वैल्यू तीन तो तीन पुट कर दिए, उसके बाद बराबर, इसके बाद y minus y one, y one की वैल्यू देखिए यहाँ पे दे रखा है, वाई वन की वैल्यू यहाँ पे स्टूडेंट फोर, वाई वन की वैल्यू फोर, तो यहाँ सिंपली वाई वन की वैल्यू पुट कर देंगे, हाँ फोर बटे के बी की वैल्यू, बी की वैल्यू यहाँ से देखिए, बी की वैल्यू क्या है पाँच, इससे कंपेयर करेंगे तो बी की वैल्यू पाँच है, तो यहाँ पुट कर देंगे फाइव, फिर इसके बाद बराबर जेड माइनस जेड वन की वैल्यू देखिए यहाँ पे दे रखा है, जेड वन की वैल्यू क्या है माइनस फाइव, पुट कर दीजिए Z minus minus five upon C, C की वैल्यू यहाँ से हम पुट करेंगे, सी की वैल्यू छः है, ठीक है, सी लास्ट वाला छः है, यहाँ पे क्या कर देंगे सिंपली पुट कर देंगे। अब देखिए स्टूडेंट होगा क्या, यहाँ से मैं इतनी जगह कर दे रहा हूँ, ये देखिए ये माइनस और माइनस मिलकर क्या हो जाएंगे प्लस हो जाएगा, तो ये हो जाएगा स्टूडेंट आपका कि एक्स प्लस टू बटा के तीन, और यहाँ पे हो जाएगा वाई माइनस बराबर वाई माइनस वाई माइनस पाँच बटे के पाँच बराबर ये माइनस और माइनस मिलकर क्या हो जाएंगे प्लस, तो ये हो जाएगा जेड प्लस पाँच बटे के छः, ये आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। ठीक है स्टूडेंट, यही इसका कार्तीय समीकरण है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं स्टूडेंट। तो नेक्स्ट क्वेश्चन सेवन नंबर देखते हैं स्टूडेंट। दे रखा है कि एक रेखा का कार्तीय समीकरण, एक कार्तीय समीकरण देखिए इसमें पहले से दे रखा है x minus five upon three equal y plus four upon seven equal z minus six upon two है। इसका सदिश समीकरण ज्ञात कीजिए। देखिए इसमें क्या करना है, सदिश समीकरण को हमें ज्ञात करना है। तो आइए स्टूडेंट हम क्वेश्चन को सिंपली लिख लेते हैं, उसके बाद हम इसका सदिश समीकरण ज्ञात करेंगे। तो देखिए स्टूडेंट इसमें पहले क्या है, कार्तीय समीकरण दे रखा है, तो हम यहाँ से लिख लेंगे कि कार्तीय समीकरण क्वेश्चन नंबर सेवन डाल दे रहे हैं। इसमें दे रखा है कि कार्तीय समीकरण इसका दे रखा है, तो कार्तीय समीकरण कितना दे रखा है स्टूडेंट, इसको क्या कर लेंगे राइट कर लेंगे, x minus five upon three equal y plus four upon seven equal z minus six upon two है। अब देखिए इसका सदिश समीकरण ज्ञात करना है, बहुत सिंपल है स्टूडेंट, बहुत से इजी है ना। अब देखिए अगर कोई ठीक है, कोई बिंदु रहता है x one comma y one comma z one, ठीक है, और जिसका दिक अनुपात क्या होता है, दिक अनुपात ए बी सी हो, तब उसका जो कार्तीय समीकरण होता है, देखिए हम इसको कंपेयर करने के लिए बता रहे हैं, x minus x one upon a equal y minus y one upon b comma z minus z one upon c, ये होता है इसका क्या कार्तीय समीकरण। अब इसी जो ये हमने बताया इसका कंपेयर इससे कर दीजिए आप, ठीक है स्टूडेंट। देखिए यहाँ से आपको एक्स वन की वैल्यू मिल जा रही है, ठीक है, यहाँ पे एक्स वन की वैल्यू आपको मिल जा रही है फाइव, तो इसमें फाइव पुट कर देंगे, ए माइनस इसका है, ये फार्मूले का ए माइनस है ना, यहाँ सिंपल फाइव है। अब इसके बाद आपको वाई वन की वैल्यू मिल जाएगी। वाई वन की वैल्यू यहाँ पे देखिए, यहाँ पे प्लस फोर दिया है ना स्टूडेंट। देखिए इसको आप समझ जाइए कि यहाँ पे माइनस फोर रखा, जैसे यहाँ पे वाई माइनस वाई वन ना, तो अगर वाई माइनस वाई वन रखा है तो जब यहाँ पे माइनस चार रखेगा तब ना यहाँ पे प्लस होगा, माइनस माइनस मिलकर क्या हो जाएगा प्लस, तो वाई प्लस फोर। तो यहाँ से यानी वाई वन की जो वैल्यू है वो क्या रखा है माइनस फोर, तो यहाँ वाई की वैल्यू, वाई वन की वैल्यू माइनस फोर हो जाएगी, ठीक है स्टूडेंट। अब इसके बाद देखते हैं जेड वन, तो जेड वन की वैल्यू क्या दिया है सिक्स दिया है, ठीक है, यहाँ पे सिक्स हो गया। अब इसका हमको मिल गया और बिंदु भी हमें मिल रहा है, कौन सा ए बी सी, तो यहाँ पे ए मिल गया और बी मिल गया सी। देखिए यहाँ से ए बी सी, तो हमको सिंपली इसको क्या करना है राइट कर लेना है। तो ए बराबर तीन और बी बराबर सात और सी बराबर मिल गया आपका दो, ये मिल गया। अब इसके बाद क्या करते हैं स्टूडेंट, हम ए बी सी की वैल्यू मिल गया, अब हमें कुछ नहीं करना है, ठीक है। अब इसको वेक्टर ए के फॉर्म में लिख लीजिए। वेक्टर ए बराबर हम जानते हैं कि क्या होता है एक्स वन आई कैप और Y one J cap plus Z one K cap, ये होता है। तो यहाँ से एक्स वन की वैल्यू आपको दे रखा है, एक्स वन की वैल्यू फाइव और वाई वन की वैल्यू माइनस फोर और जेड वन की वैल्यू सिक्स। तो इससे सिंपली पुट कर देंगे। पुट करने के बाद आपका स्टूडेंट आ जाएगा five I plus Y one की वैल्यू, तो यहाँ पे ये वाई वन की वैल्यू माइनस में है, तो यहाँ से minus four J cap plus और जेड वन की वैल्यू क्या है सिक्स, सिक्स के कैप। ये हो जाएगा स्टूडेंट आपका। देखिए ये आप लगा दिया करिए, इससे एग्जामिनर एग्जाम में पता चलता है कि ये इसके बाद नेक्स्ट स्टेप है, ठीक है स्टूडेंट, हम यहाँ पे भूल जा रहे हैं। तो ये हो गया फाइव आई प्लस और माइनस मिलकर क्या हो जाएगा minus four J cap plus six K cap, ये हो गया किसका वैल्यू वेक्टर ए का, ठीक है स्टूडेंट। ये वेक्टर ए का वैल्यू हो गया और वेक्टर बी का वैल्यू होता है, वेक्टर बी मतलब A I cap plus B J cap plus C K cap, ठीक है स्टूडेंट। तो ए की वैल्यू आपका दे रखा थ्री, बी की वैल्यू सेवन और सी की वैल्यू दो, तो इसको सिंपली क्या कर देंगे उठाकर पुट कर देंगे। तो यहाँ से हो जाएगा थ्री आई प्लस बी की वैल्यू सेवन है, seven J cap plus C की वैल्यू दो है, तो टू के कैप, ये हो गया। अब देखिए हमको मिल गया वेक्टर ए और यहाँ पे उससे मिल गया वेक्टर बी, ठीक है स्टूडेंट। तो हम जानते हैं कि अब इसका सदिश समीकरण ज्ञात करना, सदिश समीकरण वेक्टर आर बराबर होता है क्या vector A plus lambda vector B. अब सिंपली उठाकर क्या कर देंगे पुट कर देंगे स्टूडेंट। पुट करने के बाद हमारा क्या आ जाएगा, अब वेक्टर ए की वैल्यू आप पुट कर देंगे, तो वेक्टर ए की वैल्यू यहाँ से पुट करेंगे, ठीक है स्टूडेंट। ये दिया है, तो ये दिया है five I minus four J cap plus six K cap, उसके बाद प्लस लेमडा, इसके बाद इन ब्रैकेट, इसको भी ब्रैकेट में कर देंगे, बी की वैल्यू यहाँ से पुट कर दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे है three I plus seven J cap plus two k cap, ये आपका क्या हो जाएगा आंसर, ठीक है, यही आपका सदिश समीकरण हो, हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है स्टूडेंट एट नंबर है, ठीक है। तो इसमें दे रखा है कि मूल बिंदु और, और देखिए यहाँ पे एक मूल बिंदु, यहाँ पे शब्द को पहले समझिए कि ये मूल बिंदु और five comma minus two comma three से जाने वाला रेखा का सदिश तथा कार्तीय समीकरण ज्ञात कीजिए। तो देखिए स्टूडेंट यहाँ पे मूल बिंदु दिया है, तो मूल बिंदु को हम कुछ भी मान सकते हैं। तो मान लीजिए मूल बिंदु क्या है, zero comma zero comma zero. तो यहाँ से आपको क्या मिल गया, एक्स वन वाई वन और जेड वन मिल गया। और बिंदु ए बी सी से होकर जाने वाली रेखा का हम क्या कर लेंगे, सदिश समीकरण ज्ञात कर लेंगे। तब स्टूडेंट हम जानते हैं, देखिए आइए हम क्वेश्चन को समझ लेते हैं। यहाँ पे आठवां जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एट, यहाँ पे डाल देंगे कि क्वेश्चन नंबर एट है। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एट में एक मूल बिंदु दे रखा है, ठीक है। तो यहाँ पे मूल बिंदु, ठीक, मूल बिंदु और इस बिंदु से, यानी मूल बिंदु ए और मूल बिंदु ए बी है। तो ए को मूल बिंदु जो है उसको मान लेते क्या है, zero comma zero comma zero है। एक मूल बिंदु हम क्या मान लेते हैं, जीरो कामा जीरो है। और यह बिंदु और बिंदु बी, बी जो दिया है इसमें दे रखा है कि पाँच कामा माइनस दो कामा तीन से जाती है। तो यहाँ पे लिख देंगे पाँच कामा माइनस दो कामा तीन से जाती है, जाती है। तब देखिए ये हो गया एक्स वन। तो हम पढ़े थे जो फार्मूला कि X one comma Y one comma Z one से होकर जाती है, होकर जाती है, और जिसका अनुपात, सॉरी दिक अनुपात, दिक अनुपात क्या होता है, ए बी सी हो, A comma B comma C हो, तब समीकरण हम ज्ञात करते हैं, ठीक है। इसका कार्तीय समीकरण ज्ञात करते हैं। तो देखिए कार्तीय समीकरण ज्ञात करने के लिए हमें हमसे ये पहले क्या होना चाहिए, वेक्टर ए की वैल्यू ज्ञात होनी चाहिए। वेक्टर ए की value X one I cap plus Y one J cap plus Z one K cap, ठीक है। इसके बाद वेक्टर बी की वैल्यू ज्ञात होनी चाहिए। अब वेक्टर बी की वैल्यू क्या करते हैं, A I cap plus B J cap plus C K cap, ठीक है। अब देखिए यहाँ से ए की वैल्यू कैसे निकालते हैं, ए की अगर वैल्यू हमें निकालना हो ना तो X two minus X one कर कर निकालते हैं, और बी की वैल्यू अगर निकालना हो, सॉरी यहाँ वेक्टर नहीं रहेगा केवल बी रहेगा, बी की वैल्यू निकालना हो तो यहाँ से Y two minus Y one करके निकालते हैं, और सी की वैल्यू निकालना हो तो क्या करते हैं, Z two minus Z one ना स्टूडेंट। तो देखिए अब इसी को एक बार ए, ए, इसको ए बी सी जो है इसी को एक्स टू मान लेते हैं, ठीक है। ये बिंदु ए है और ये बिंदु बी है, इसमें से घटा कर ही वेक्टर का जो वैल्यू होता है उसको लिखते हैं। तो यहाँ पे हो जाएगा अगर वेक्टर बी ये हो गया तो अब वेक्टर ए की जो वैल्यू उसको पुट कर दीजिए। तो यहाँ पे एक्स वन की वैल्यू क्या है, ये देखिए बिंदु है तो एक्स वन की वैल्यू एक्स वन हो गया, वाई वन हो गया और ये जेड वन हो गया, तो तीनों क्या दिया जीरो। तो यहाँ से हो जाएगा वेक्टर ए बराबर zero I plus zero J plus zero k cap. तो ये संपूर्ण जो वेक्टर है इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। इसके बाद स्टूडेंट वेक्टर बी जो है, हमने बताया कि अगर ए की वैल्यू ज्ञात करना है, यहाँ पे ए की वैल्यू पहले रखना है तो एक्स टू में से एक्स वन, यानी एक्स टू इसको मान लेते हैं तो पाँच में से जीरो गया, तो यहाँ से लिख देंगे पाँच माइनस जीरो बराबर पाँच। वाई टू यानी वाई टू की वैल्यू ये है तो minus two comma Y one की वैल्यू जीरो घटा देंगे तो यहाँ से क्या आ जाएगा, माइनस टू ही आ जाएगा। अब इसके बाद जेड टू यानी जेड टू तीन है, तीन में से जीरो गया तो जीरो उतना ही आ जाएगा, तीन माइनस जीरो बराबर तीन। तो ए बी और सी की वैल्यू यहाँ से निकल गई। ठीक है स्टूडेंट, तो यहाँ पे क्या कर देंगे, सिंपली वेक्टर बी में पुट कर देंगे। तो यहाँ से तीन की वैल्यू जो है उसको पुट कर दीजिए, तो ये हो जाएगा five i plus Y one की सॉरी बी की वैल्यू जो है यहाँ से माइनस टू है तो माइनस टू हो गया ये माइनस टू जे कैप, और इसके बाद जेड वन की सॉरी सी की वैल्यू तीन है, तीन को पुट कर दीजिए प्लस तीन के कैप, ये हो गया स्टूडेंट। तो यहाँ से हो जाएगा वेक्टर बी बराबर फाइव आई प्लस सॉरी ये माइनस और प्लस मिलकर minus two J cap plus three k cap, ये हो गया ए बी निकल गया। अब देखिए तो इसका सदिश समीकरण ज्ञात करेंगे, तो सदिश समीकरण का फार्मूला जैसे कि हमने पढ़ रखा है, वेक्टर ए बरा प्लस लेमडा वेक्टर बी। अब देखिए हमें वेक्टर ए पता हो गया और वेक्टर बी पता हो गया, अब सिंपली इसको ज्ञात कर लेंगे तो ये हो जाएगा वेक्टर बराबर वेक्टर ए की वैल्यू उठाकर यहाँ से कहाँ से पुट करेंगे ये, यानी वेक्टर ए की वैल्यू क्या निकालें जीरो, तो यहाँ से जीरो हो जाएगा ना। उसके बाद प्लस लेमडा वेक्टर बी की वैल्यू यहाँ पे हमने निकाल रखा है स्टूडेंट, पुट कर देंगे तो ये हो जाएगा five i minus two j plus three k cap. तो इसके बाद इसका वेक्टर सदिश जो होगा वो हो जाएगा जीरो तो हट जाएगा, ये हो जाएगा इसका मल्टीप्लाई कर दीजिए आप तो इसमें, तो ये हो जाएगा five i lambda minus two j lambda plus three k lambda, ये हो जाएगा। या तो आप इसको भी, ये भी इसका क्या है आंसर है, आप इसको तोड़कर भी लिख सकते हो। ठीक है स्टूडेंट, ये जीरो हट जाएगा तो ये भी क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा। लेकिन ये तो सदिश समीकरण ज्ञात किए, ठीक है। अब इसके बाद हमें इसका कार्तीय रूप ज्ञात करना है। तो हम जानते हैं कि जब कोई बिंदु एक्स वन वाई वन और जेड वन दिया होता है और उसका दिक् अनुपात ए बी सी हो, तब स्टूडेंट हम कैसे ज्ञात करते हैं, ए बी सी दिया हो तो उसका जो कार्तीय रूप होता है हम यहाँ पे लिख देंगे कि X one comma Y one comma Z one जो रेखा बिंदु है से होकर, होकर जाने वाली, जाने वाली रेखा का जो दिक् अनुपात होगा वो क्या होगा, ए बी सी होगा।
अनुपात A comma B comma C होगा। तो स्टूडेंट यहाँ पे एक्स वन और वाई वन की जगह पे यहाँ पे जो बिंदु दे रखा है वो क्या है, एक्स वन वाई वन और जेड वन की जगह पे जीरो जीरो जीरो। तो यहाँ पे, यहाँ पे यहाँ से किससे जा रही है, जीरो कामा जीरो कामा जीरो से होकर जा रही है। और इसका जो बिंदु दे रखा है स्टूडेंट वो दे रखा है five comma minus two comma minus three, sorry plus तीन। तो यहाँ से बिंदु पुट कर देंगे पाँच कामा माइनस टू कामा तीन, यहाँ पे पाँच कामा माइनस टू कामा तीन, ये हमने पुट कर दिया स्टूडेंट। अब हमें यहाँ से एक्स वन की ये वैल्यू मिल गई, ये वाई वन की और ये जेड वन की, और ये मिल गया आपका ए, ए मिल गया बी, ए मिल गया सी, ये बिंदु मिल गए। जैसा कि हमने ए बी सी यहाँ पे निकाल रखा है, ये निकल गया, बी निकल गया और सी निकल गया। ठीक है स्टूडेंट, इसी को क्या कर देंगे, पुट कर देंगे। तो हम जानते हैं तब कार्तीय समीकरण, यहाँ इतना लिखने के बाद तब लिख देंगे, तब कार्तीय समीकरण, ये हो गया स्टूडेंट। तो कार्तीय समीकरण हम जानते हैं क्या होता है, x minus x one upon A बराबर y minus y one upon B बराबर जेड माइनस जेड वन बराबर अब अपान सी, ये हो गया। अब x तो x रहेगा ही क्योंकि ये फार्मूले का है, माइनस एक्स वन की वैल्यू जीरो तो इसमें जीरो पुट कर देंगे, बटा के ए की वैल्यू पाँच है, पाँच पुट कर दिया, बराबर y माइनस वाई वन की वैल्यू जीरो है तो जीरो पुट कर देंगे, और उसके बाद b की वैल्यू माइनस दो है, माइनस दो पुट कर दिया, और उसके बाद z की z माइनस जेड वन की वैल्यू जीरो है, जीरो पुट कर दिया है, उसके बाद c, c की वैल्यू थ्री है, थ्री पुट कर दिया। ये आपका क्या हो गया स्टूडेंट, कार्तीय समीकरण। अब इसे आप सॉल्व कर लीजिए थोड़ा सा, x बटे के फाइव हो जाएगा, ये जीरो का कोई मतलब नहीं, बराबर y बटे के माइनस टू हो जाएगा, बराबर z बटे के तीन हो जाएगा। यही आपका क्या हो जाएगा आंसर स्टूडेंट। ठीक है, अब इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं स्टूडेंट। स्टूडेंट नाइन नंबर, तो नाइन नंबर में दे रखा है कि बिंदुओं in bracket three comma minus two comma minus five और in bracket three comma minus two comma six से गुजरने वाली रेखा का सदिश सदिश तथा कार्तीय रूप में समीकरण ज्ञात कीजिए। तो स्टूडेंट आइए इसको हम ज्ञात करते हैं। तब यहाँ पे हम देख रहे हैं स्टूडेंट, इस क्वेश्चन को लिख लेते हैं नौवां नंबर। हमको दो बिंदु दे रखा है, ठीक है। बिंदु ए मान लीजिए three comma minus two comma minus five दे रखा है, और बिंदु बी जो दे रखा है तीन comma minus two comma six ये दे रखा है, ठीक है स्टूडेंट। तब इसको हमको क्या करना है, सदिश तथा कार्तीय समीकरण ज्ञात करना है। तो स्टूडेंट हम करते क्या हैं कि ये, ये तो अगर मान लीजिए इसको लिखें कि x one comma y one comma Z one से होकर जाती है, होकर जाने वाली या होकर जाती है, और जिसका दिक अनुपात, जिसका दिक अनुपात ए बी सी हो तब समीकरण। ठीक है स्टूडेंट, ये लिख लेते हैं। ये एग्जाम में भी ये सब लिखा जाता है जिससे फुल मार्क्स की गारंटी रहती है। तो ये हो गया। अब देखिए एक्स वन की वैल्यू हमें मिल गई, वाई वन की वैल्यू, ये भी वही चीज़ समीकरण, ठीक है, इसको भी लिख देते हैं। ये इसका क्या हो गया, दिक अनुपात हो गया और ये बिंदु हो गया। तो यहाँ से हमें एक्स वन की वैल्यू मिल जाएगी, वाई वन की वैल्यू मिल गई, जेड वन की वैल्यू मिल जाएगी। यहाँ से हमको ए बी सी, यानी कि इसको ए बी सी ना लिखकर इसको आप लिख सकते हो एक्स टू और वाई टू और ये जेड टू, ठीक है। अब ए बी सी का इससे निकालेंगे तो इसको आप मत लिखिए ए बी सी। तब देखिए स्टूडेंट, अब इसका क्या हम सदिश समीकरण ज्ञात करते हैं। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि वेक्टर ए बराबर हमको जो मिलता है X one I cap plus Y one J cap plus Z one K cap, ठीक है। एक्स वन की वैल्यू हमें यहाँ से मिल गई, वाई वन की वैल्यू मिल गई, जेड वन की वैल्यू मिल गई। अब इसे उठाकर सीधा सिंपली पुट कर देंगे तो वेक्टर ए बराबर हो जाएगा थ्री आई, थ्री आई और वाई वन की वैल्यू माइनस टू, तो यहाँ से रख देंगे minus two J cap plus Z one की वैल्यू माइनस फाइव, तो यहाँ पर रख देंगे माइनस फाइव के कैप, ठीक है स्टूडेंट। यहाँ से हो जाएगा वेक्टर ए बराबर से थोड़ा सॉल्व कर देते हैं, ये हो जाएगा three I minus two J cap और प्लस और माइनस मिलकर माइनस फाइव के कैप, ये आपका क्या निकल गया वेक्टर ये। अब इसके बाद हमें वेक्टर बी निकालना है। देखिए वेक्टर बी के लिए हमें क्या हम जानते हैं, A I cap plus B J cap plus C K cap ना, ये होता है। तो अब हम जानते हैं कि स्टूडेंट ए और बी हमको ज्ञात करना है। तो ए बी का देखिए हम यहाँ पे लिख देंगे कि जो रेखा दो ठो दिया है तो ए बी का दिक अनुपात ना, यहाँ से दिक अनुपात, दिक अनुपात क्या होता है, देखिए ए की ज्ञात करने के लिए होगा X two minus X one, ठीक है, और बी का ज्ञात करने के लिए होगा Y two minus Y one, और जी, सी का ज्ञात करने के लिए होगा Z two minus Z one. अब देखिए एक्स टू की जो वैल्यू है यहाँ से रखिए, एक्स टू की वैल्यू क्या दिए रखा है तीन, तो यहाँ से हो जाएगा तीन, और एक्स वन की वैल्यू जो है क्या दिया तीन माइनस इसका चिन्ह माइनस तीन, ये हो गया स्टूडेंट। वाई टू की वैल्यू देखिए क्या दे रखा है माइनस टू, तो यहाँ पुट कर दीजिए माइनस टू। अब इसके बाद माइनस सूत्र का, अब इसके बाद इसमें वाई टू की वैल्यू क्या दे रखा है माइनस, तो माइनस और माइनस मिलकर यहाँ पे क्या हो जाएंगे प्लस हो जाएगा, प्लस टू। अब इसके बाद यहाँ पे जेड टू की जो वैल्यू उसको पुट कर दीजिए, जेड टू की वैल्यू क्या है सिक्स, तो यहाँ पे हम सिक्स पुट कर देंगे और माइनस जेड वन की वैल्यू क्या दिया? माइनस फाइव, तो माइनस इसका और इसका माइनस मिलकर क्या हो जाएगा? प्लस, तो यहाँ पे हो जाएगा प्लस फाइव। अब देखिए ये प्लस और माइनस मिलकर कट गया और ये भी कट गया, तो ये हो गया जीरो, ये भी हो जाएगा क्या? जीरो, और ये छः पाँच मिलकर ग्यारह। तो आपका बी की सी की वैल्यू क्या आ गया? ग्यारह। तो यहाँ पे देखिए पुट कर दीजिए, तो वेक्टर बी बराबर ए की वैल्यू क्या है? Zero I cap plus B की वैल्यू भी जीरो है, जे कैप प्लस सी की वैल्यू जो हमारा निकल के आया वो क्या निकल के आया? इलेवन। तो यहाँ से हो जाएगा इलेवन के कैप। तो यानी वेक्टर बी की वैल्यू आप सीधे लिख सकते हैं इलेवन के कैप। ठीक है स्टूडेंट, ये आपका वेक्टर बी आ गया। अब इसका सदिश समीकरण हम ज्ञात करते हैं। तो जैसा कि हम जानते हैं कि इसका जो सदिश समीकरण का फार्मूला होता है वो होता है vector A plus lambda vector B. तो वेक्टर ए की वैल्यू रख देंगे और वेक्टर बी की वैल्यू रख देंगे स्टूडेंट। तो वेक्टर ए की वैल्यू सिंपली आप रख दीजिए यहाँ पे। तो वेक्टर ए की वैल्यू हम देखिए यहाँ पे निकाल रखे हैं स्टूडेंट, तो वो हो गया क्या? Three I minus two J minus five K cap plus lambda, इसके बाद क्या है? इलेवन बी, वेक्टर बी की वैल्यू इलेवन के कैप। ये हो गया स्टूडेंट। ये तो इसका हो गया क्या? सदिश समीकरण। अब इसका हम ज्ञात करते हैं कार्तीय समीकरण। तो कार्तीय समीकरण हम जानते हैं स्टूडेंट कि अगर कोई बिंदु X one comma Y one comma Z one दिया हो और उसके दिक अनुपात दिक अनुपात ए बी सी हो, तब कार्तीय समीकरण न, तब के लिए हम जानते हैं कि जो कार्तीय समीकरण होता है वो क्या होता है? कार्तीय समीकरण x minus x one upon A और बराबर y minus y one upon B बराबर z minus Z one upon C, ये होता है। अब एक्स वन की वैल्यू यहाँ से आप उठाकर पुट कर देंगे स्टूडेंट। तो इसका जो बिंदु है वह दे रखा है हमारा, क्या बिंदु है? एक्स वन तीन कामा माइनस दो कामा माइनस पाँच, इसको क्या कर देंगे? सिंपली पुट कर देंगे यहाँ पे एक्स वन की जगह पे ना। तो यहाँ से हो जाएगा, फिर हम इसको नेक्स्ट स्टेप में करेंगे तो x minus x one की वैल्यू क्या है, यहाँ पे एक्स वन की वैल्यू यहाँ सारी तीन है तो तीन पुट कर देंगे, माइनस तीन। ए की वैल्यू क्या दे रखा है स्टूडेंट, यहाँ हमने निकाला है ए की वैल्यू शून्य यानी जीरो, तो जीरो पुट कर दिया हमने, बराबर अब देखिए y यहाँ पुट करेंगे माइनस वाई वन की वैल्यू, या वाई वन की वैल्यू क्या माइनस टू है, तो यहाँ पे लिख देंगे माइनस टू बटे के बी की जो वैल्यू है, बी की वैल्यू हम क्या निकाले हैं, ये भी जीरो ही निकला है। अब इसके बाद बराबर जेड माइनस, अब जेड वन की वैल्यू क्या यहाँ पे दिया है, माइनस फाइव दे रखा है, देखिए माइनस फाइव, तो यहाँ से क्या कर देंगे, पुट कर देंगे माइनस फाइव बटा के, अब देखिए सी की जो वैल्यू हमने यहाँ पे निकाल रखा है स्टूडेंट, वो क्या निकाल रखा है, इलेवन निकाल रखा है, तो इसको क्या कर देंगे, पुट कर देंगे इलेवन, तो ये इसका क्या हो जाएगा, कार्तीय समीकरण एक्स माइनस तीन बटा के जीरो बराबर वाई, और ये माइनस माइनस मिलकर क्या हो जाएगा, प्लस टू बटा के जीरो बराबर जेड माइनस माइनस मिलकर क्या हो जाएगा, प्लस फाइव बटे के इलेवन। ठीक है स्टूडेंट, तो इसका ये क्या हो जाएगा, कार्तीय समीकरण, और इसका ये हो जाएगा आंसर। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।